क्या आप जानना चाहते हैं आपका फ़ोन जो है क्यों इतना जल्दी डिस्चार्ज होता है? तो दोस्तों welcome to tech show. आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि आपका जो फ़ोन की जो बैटरी है वो क्यों जल्दी से जल्दी डिस्चार्ज हो जाती है। इसके पांच गलतियों के बारे में आपको बताने वाला हूँ आज के इस एपिसोड में। तो सबसे पहले जानते हैं आपका जो फ़ोन है वो बैटरी डिस्चार्ज क्यों करता है। तो सबसे पहला जो ट्रिक है हमारे पास वो है आपका जो फ़ोन की जो बैटरी है वो आपने कभी भी हंड्रेड परसेंट चार्ज करनी नहीं है। उससे क्या होता है, आपका जो साइकिल है बैटरी की चार्जिंग साइकिल वो ख़राब हो जाती है और आपका बैटरी बैकअप आपको बस कुछ घंटों के लिए ही देखने को मिलता है। और वो आपकी बैटरी कैपेसिटी भी ज़्यादा होगी ना तो भी आपको चार्जिंग बहुत बहुत ही कम ज़्यादा टिकता होगा। तो ये एक सबसे बड़ी मिस्टेक है कि आप हंड्रेड परसेंट चार्ज करते हो आपका फ़ोन। तो आपने ऐसा नहीं करना है। आपने क्या करना है, बस एट्टी टू नाइन्टी परसेंट तक आपने अपना फ़ोन की बैटरी को चार्ज करना है। उसके बाद आपने चार्जर हटा देना है, ठीक है। ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट ट्रिक मैं आपके लिए लाया हूँ। नाइन्टी परसेंट चार्ज करिए, हंड्रेड परसेंट कभी चार्ज मत करिए। और बहुत लोग गलती करते हैं कि वो अपना फ़ोन रात को चार्जिंग में रख देते हैं, पूरा का पूरा टाइम चार्जिंग। तो उससे क्या होता है, हंड्रेड परसेंट चार्ज हो जाता है पर उसका बैटरी डैमेज हो जाती है। तो ये गलती आपको दोहरानी नहीं है। सिंपल सी ट्रिक है, बहुत ज़रूरी बात कही है मैंने यहाँ पे। और सेकंड चीज़ के बारे में बात करते हैं, लोगों के प्रति चार्जर को लेके बहुत ज़्यादा ये होता है। चार्जर कौन सा भी लगा लेते हैं, आपका फ़ोन की जो रेटिंग है आपको चेक करना होगी कि आपकी फास्ट चार्जर सपोर्ट है, स्लो चार्जर सपोर्ट है। तो आपने यहाँ पे देखना है इसका वो एम्पियर रेटिंग और वोल्टेज, उस हिसाब से आपने आपका चार्जर को लेना है। और किसी भी दोस्त के चार्जर को मत लगाइए, आपका खुद का चार्जर ही आप यूज़ करिए। और जो हम तीसरी चीज़ की बात करने वाले हैं, तो आपका जो फ़ोन है वो हीट होता है चार्जिंग के दौरान। तो आपने क्या करना है, आपका जो कवर है उसको हटा के चार्ज करना है। कवर निकाल के चार्ज करने से आपका फ़ोन जो है कूल रहेगा। तो ये सबसे ज़रूरी बात भी हो जाती है यहाँ पे। और आपका फ़ोन को आपकी बैटरी बचाने के लिए आपने यहाँ पे आपका फ़ोन को या तो स्विच ऑफ करके चार्ज करना है, या तो मैं आपके लिए और एक ट्रिक लाया हूँ, यहाँ पे आप फ्लाइट मोड पे डाल सकते हैं आपके फ़ोन को और चार्ज कर सकते हैं। तो आप फ्लाइट मोड में रखिए आप चार्जिंग के दौरान, और आपका बैटरी की जो परफॉर्मेंस है, ये चार स्टेप्स को देख के और आप इसे रोज़ इससे करने से आपकी जो बैटरी है वो काफ़ी सालों तक चलेगी। पाँच साल तक आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली अगर आप ये सब चारों ट्रिक को फॉलो करते हैं तो। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। सब्सक्राइब ज़रूर करो दोस्तों। Thank you so much for watching.